दोस्तों YouTube तो हम सभी लोग अपने फ़ोन के अंदर यूज करते हैं, लेकिन आपने अक्सर एक चीज़ नोटिस किया होगा कि जब भी हम YouTube पर कोई भी वीडियो देखते हैं, कोई भी शॉर्ट्स देखते हैं, तो उस वक्त जो हमारे फ़ोन का इंटरनेट होता है वो दुगने स्पीड से कंज्यूम होता है। अगर आपको पर डे एक जीबी या फिर डेढ़ जीबी इंटरनेट मिलता है और आप YouTube पर कोई भी वीडियो देख लो तो आपके जो फ़ोन का इंटरनेट है वो कब खत्म हो जाएगा आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। और पता है ये कई लोग के साथ प्रॉब्लम है। तो भाई इसी प्रॉब्लम को लेकर मैं आपको आपके फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने इंटरनेट को सेव कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस सेटिंग्स को करने के बाद आप YouTube पर वीडियो देखते देखते थक जाओगे, लेकिन जो आपके फ़ोन का डेढ़ जीबी इंटरनेट है ना वो खत्म होने का नाम नहीं लेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सिर्फ आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम शेयर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि YouTube के कौन से वो सेटिंग्स है जो कि आपके फ़ोन के इंटरनेट डेटा को सेव कर देता है, ताकि आप अपने फ़ोन पर YouTube पर वीडियो देखो तो आपके जो फ़ोन का इंटरनेट है ना वो जल्दी खत्म ना हो। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपने अक्सर एक चीज नोटिस किया होगा कि जब भी यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करते हो, वीडियो देखते हो, तो यहाँ पर जो थंबनेल होता है ना वो यहाँ पर थंबनेल नहीं दिखता है, डायरेक्टली ये वीडियो स्टार्ट हो जाता है। और ये क्या करता है ना कि आपके जो फोन का इंटरनेट होता है वो दुगने स्पीड से कंज्यूम होता है, क्योंकि जो बैकग्राउंड में हमारा जो वीडियो चलता है ना वो हमारे फोन के इंटरनेट को बहुत ज़्यादा कंज्यूम करता है। और ये फुल एचडी में चलता है, ऐसा नहीं है कि ये लो क्वालिटी में चलता है, ये फुल एचडी में चलता है और आपके फ़ोन का इंटरनेट भी बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। तो सबसे पहले आपको इस सेटिंग्स को बंद करना होगा, ठीक है। तो ये कैसे बंद करेंगे उसके लिए आपको करना क्या होगा, नीचे में आपको प्रोफाइल का एक ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। टैप करने के बाद ऊपर में आपको सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इस सेटिंग्स पे प्रेस करना है, ठीक है। प्रेस करने के बाद सबसे ऊपर में आपको एक जनरल का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको जनरल पर टैप करना है। और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है प्ले बैक इन फीड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन के अंदर ऑलवेज ऑन रहता है, और इस वजह से क्या होता है ना कि थंबनेल की जगह वीडियो स्टार्ट हो जाता है। आप जो भी थंबनेल देखते हो वहां पर थंबनेल नहीं दिखता है, जो बैकग्राउंड में वीडियो चलता है वो स्टार्ट हो जाता है। तो डायरेक्टली सबसे पहले इसे आपको बंद कर देना है, ठीक है। बंद करने के बाद यहाँ पर जो वीडियो चलता है बैकग्राउंड में वो यहाँ पर बंद हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली सिर्फ यहाँ पर आपको थंबनेल दिखेगा, जो वीडियो स्टार्ट हो जा रहा था पहले अब यहाँ पर वो नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको इस सेटिंग्स को अपने फोन के अंदर अप्लाई करना है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब सेकेंड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको प्रोफाइल के अंदर आ जाना है, ठीक है। आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है डेटा सेविंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको डेटा सेविंग के अंदर आ जाना है, ठीक है। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन के अंदर बंद रहता है और इस वजह से क्या होता है कि आप अपने फोन में कोई भी यूट्यूब पर वीडियो देखते हो, शॉर्ट देखते हो, तो वो फुल एचडी क्वालिटी में चलता है और वो क्या करता है कि आपके फोन के इंटरनेट को दुगने स्पीड से कंज्यूम करता है। अगर आप आधा घंटा भी कोई वीडियो देख लो ना तो आपके फोन का जो एक जीबी डेटा है वो तुरंत खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले इस सेटिंग्स को ऑन कर देना है, ठीक है। ऑन करने के बाद नीचे जितने भी सेटिंग्स है ना वो ऑटोमेटिक ही आपके फोन में ऑन हो जाएंगे। और इससे क्या होगा कि जो आप अपने फोन में वीडियो देखोगे यूट्यूब के अंदर, वो तो वीडियो चलेगा, लेकिन वो आपके फोन के इंटरनेट को ज्यादा कंज्यूम नहीं करेगा, वो आपके फोन के डेटा को सेव कर देगा, ठीक है। तो ये सेटिंग सबसे पहले आपको अपने फोन के अंदर अप्लाई करना है, ठीक है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा आपको मोबाइल डेटा यूजेज रिमाइंडर का, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और डायरेक्टली अगर आप इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ एमबी और जीबी का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये कैसे काम करेगा सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप अपने फोन में पचास एमबी सेट किए हैं, ठीक है, और यहाँ पर ओके कर दिए। इससे क्या होगा ना कि आप अपने YouTube पर कोई भी वीडियो देखोगे और जैसे ही 50 एमबी जो आपके YouTube कंज्यूम करेगा, वैसे ही आपके फोन पर एक रिमाइंडर नोटिफिकेशन आ जाएगा कि भाई आपका जो YouTube है वो 50 एमबी जो डेटा है वो कंज्यूम कर लिया है। अगर आपको आगे बढ़ाना है तो ओके कर सकते हैं या फिर उसे कैंसिल कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप जब भी अपने YouTube पर कोई वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा कि जो आप अपने फोन में यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हो वो आपके फोन के इंटरनेट को कितना ज्यादा कंज्यूम कर रहा है। यहाँ पर आपको जितना सेट करना होगा उतना आप कर सकते हैं, पचास एमबी, सौ एमबी, दो सौ एमबी, जितना आपको करना है उतना आप कर सकते हैं। उससे क्या होगा, पर डे उतना ही आपके फोन का जो इंटरनेट है वो यूट्यूब कंज्यूम करेगा और इससे आपके जो फोन का इंटरनेट है ना वो काफी ज्यादा सेफ रहेगा। तो ये सेटिंग्स आप अपने फोन में जरूर ट्राई कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब थर्ड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। सबसे ऊपर में आपको जनरल का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको जनरल के अंदर जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है remind me to take a break. यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली अगर आप इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ आवर मिलते हैं या फिर मिनट मिलते हैं। तो जितना आपको आवर या फिर मिनट सेट करना है उतना आप कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना कि अगर आप YouTube पर कोई भी वीडियो देख रहे हो, क्योंकि हम YouTube पर शॉर्ट देखते हैं तो हमें टाइम का पता नहीं चलता है कि कब टाइम खत्म हो रहा है, कितना टाइम से हम अपने YouTube पर वीडियो देख रहे हैं, ये कुछ भी पता नहीं चलता है। लेकिन यहाँ पर आप जैसे ही टाइम सेट कर दोगे, जैसे कि यहाँ पर मैंने वन आवर कर दिया, ठीक है, वन आवर कर दिया, उसके बाद यहाँ ओके कर दिया। इससे क्या होगा कि जैसे ही एक घंटा होगा मुझे यूट्यूब पर वीडियो देखे हुए, वैसे ही मुझे तुरंत पता चल जाएगा कि आपने YouTube पर एक घंटा वीडियो देख लिया है, क्योंकि YouTube पर जब भी हम वीडियो देखते हैं ना तो टाइम का पता नहीं चलता है और उससे क्या होता है कि इंटरनेट तुरंत खत्म हो जाता है। तो ये सेटिंग्स आप अपने फ़ोन में ट्राई कर सकते हो और इससे क्या होगा कि आपका टाइम भी बचेगा पर डे, क्योंकि हम YouTube पर वीडियो देखते हैं तो टाइम का तो पता चलता नहीं है और इससे क्या हुआ कि आपको टाइम का पता चलते रहेगा कि आपने आधा घंटा वीडियो देखा है, एक घंटा वीडियो देखा है। यहाँ पर जितना आप टाइम सेट करोगे उतना यहाँ पर आपको दिखाएगा, ठीक है। तो वो आप अपने फ़ोन में कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब फोर सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको ऑटो प्ले के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन के अंदर ऑन रहता है, लेकिन ये कैसे काम करता है सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। जैसे कि आप YouTube पर कोई वीडियो देख रहे हो या फिर कोई भी रील्स जैसे कि सॉन्ग सुन रहे हो, तो वैसे में क्या होता है ना कि वो सॉन्ग खत्म होता है या फिर वीडियो खत्म होता है तो नेक्स्ट वीडियो स्टार्ट हो जाता है और कब तक चलता है ये कुछ भी पता नहीं चलता है, क्योंकि हम देखते देखते अगर रात में सो गए यूट्यूब पर वीडियो या फिर देखते देखते कहीं चले गए तो बाय नेक्स्ट बाय नेक्स्ट आपका जो वीडियो है वो चलता रहता है और उस वजह से क्या होता है ना कि वो आपके फ़ोन के इंटरनेट को बहुत जल्दी खत्म कर देता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर इसे आपको बंद कर देना है, ठीक है। बंद करने के बाद क्या होगा ना कि आप YouTube पर कोई वीडियो देखोगे और जैसे ही वो वीडियो खत्म होगा तो आपका YouTube भी बंद हो जाएगा। उससे क्या होगा कि जो आपके फ़ोन का डेटा है वो काफ़ी ज़्यादा सेफ रहेगा। तो ये सेटिंग्स आप अपने फ़ोन में जरूर बंद कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में, फिफ्थ सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे आ जाना है, ठीक है। जो आप अपने फ़ोन में यूट्यूब एप्लीकेशन यूज करते हो ना, उस पर आपको होल्ड करना है, ठीक है। और जैसे यहाँ पर होल्ड करोगे सबसे ऊपर में आपको ऐप इन्फो का एक ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इस पर प्रेस करना है, ठीक है। प्रेस करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है डेटा यूजिंग, यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको बैकग्राउंड डेटा के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हो। और ये क्या करता है ना कि अगर आपके फोन में ये ऑन रहता है तो बैकग्राउंड में आपके जो फोन का इंटरनेट है वो यूट्यूब कंज्यूम करते रहता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यूट्यूब ने मेरे फोन में कितना ज़्यादा एमबी को कंज्यूम किया है, वही सिर्फ बैकग्राउंड में। इस वजह से हमारे जो फोन का इंटरनेट होता है ना वो तुरंत खत्म हो जाता है, क्योंकि बैकग्राउंड में अगर यूट्यूब कंज्यूम करेगा इंटरनेट को तो जाहिर सी बात है कि हमारे फोन का जो इंटरनेट है वो तुरंत खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इस सेटिंग्स को यहाँ से बंद कर देना है, ठीक है। इससे आपके फोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन जो यूट्यूब आपके फोन के डेटा को कंज्यूम करता था वो यहाँ पर बंद हो जाएगा और आपका जो डेटा है वो बहुत ज़्यादा सेफ रहेगा। और ये पांच सेटिंग्स करने के बाद आप अपने यूट्यूब पर वीडियो देखते थे थक जाओगे, लेकिन जो आपके फोन का इंटरनेट है ना वो खत्म होने का नाम नहीं लेगा। तो यही पांच सेटिंग्स आपको अपने फोन के अंदर करना है, जो कि डेटा सेव करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है। तो ये सेटिंग्स आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित हो तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी के पास शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।